कि अंदर हम लोगों ने कुशन नंबर 14 स्टार्ट करना है exercise 2.1 का याद रहे कुशन नंबर 14 जो है आपके पास पेपर का कोशन है एक इंपोर्टेंट कोशन है और यह लोंग में आया हुआ है तो इसको समझना समझना है उसकी जुरूर पैक्टिस करने यह एक इंपोरटेंट कोशन है इसका सुल्इशन स्टार्ट करते हैं क्या रहा है बेटा क्या रहे हैं इसने एक बीसी खुदनाम भी दे सेंटर तो सरकम सेंटर का मतलब यह होता है कि जो ट्राइंगल है वो किसी एक सर्कल के अंदर है तो इसी लिए यह जो सर्कल बना दिया और यह जो पॉइंट वो सर्कल के सर्कंफेरंस से टच कर रहे हैं तो यहां पर क्या किया रहा है यहां पर क्या रहे हैं तो सबसे पहले आप यहां पर सर्कंफेरंस सेंटर मालूं करें और फिर इसका रेडियस मालूं करेंगे है वह कैसे मालूं करेंगे आपको समद्द का देगा जब वाप से स्टार्ड करते हैं सबसे पहले को क्या पर सोरीप्रकर पर इसके बाद दूसी चीज जो है वो आपको radius मालूम करके देना है ठीक है जी student radius radius को आप आज से present कर दें तो इस center और radius मालूम करके देना है इसका circumscribe का चलें यहां मालूम करते हैं, तो इसके लाबा अब क्या करेंगे चो given क्या दियावा आपको दौरा देख लें given आपको यहां तीन पॉइं पॉइंट दियावा है यह तो इसको में मालूम करने के लिए सबसे पहले जो चीज करूँगो करूँगो जब देखें यहां से लेके यहां तक का जो डिस्टंस है वो क्या होगा सेम होगा ठीक है यह बात आपको पता होगी क्यों कि यह रेडियस बन रहे हैं रेडियस आपको पता है इंकि सारे जो लेंथ होगी वो सेम होगी इस प्रोप यह भी है, तो यह मसला करेगा, ठीक है, confusion करेगा, तो center को मैं O से represent कर रहा हूँ, ठीक है जी student, तो इनके distance निगा लूँगा, वो same आएंगे, तो same कैसे आएंगे, उस property को use करते हुए, यहां से center है, वो उपना मालूम कर लूँगा, तो चले जी start करते हैं, इसका solution, जो सबसे प यहां पर A, O, side distance जो है, वो मालूम करूँगा, ठीक है, side की length मालूम करूँगा, तो यहां पर सबसे पहले A point यूज हो रहा है, A point के coordinates क्या है, 2 और 1 है, उसके लावा O point यानिकि जो center है, वो क्या है, X और Y है, आपको तो उसकी value पता ही नहीं है, वो ही तो value आपने मालूम कर तो distance formula क्या होता है, X2-X1 का whole square, plus Y2-Y1 का whole square, इसके अंदर value put करते हैं, simplify करेंगे, तो इसको मैं आगे ही इसके continue कर देता हूँ, तो X2 की value क्या है, X2 की value आपके पास X है, ठीक है, minus X1, तो X1 की value आपके पास क्या है, 2 whole square, plus आगे क्या करना है, आगे इसके करना है, Y2, Y2 की value क क्या है, आपके पास Y, minus Y1 की value क्या है, आपके पास 1, ठीक है इसके इसको क्या करेंगे ज़रा देखेगा बेटा, यहाँ पर A-B का, और A-B का whole square के formula लगाए, तो ज़रा देखेंगे, A-B का whole square के फार्मूला लगाएं, तो ज़रा देखेंगे, A का square के यह नहीं के x square, plus, sorry, यहाँ पर minus लिखा हुआ है, तो आप लिखें, minus 2AB, तो यह 4X हो जएगा, फिर plus 4 हो जएगा, ठीक है, इसको इसको exponent रहते हैं, तो Y square, यानि के A का square, minus 2AB, और plus का, B का square करूँ हो, तो यहाँ पर 1 का square किया, 1 आजएगा, ठीक है, इन दोनों के मैंने A plus B के formula लगा देखेंग इसको थोड़ा सा range करके लिख लेता हूँ, यानि कि सबसरे पहले X square की value, फिर square की values लिख लिख ली, फिसके बाद बगेर X square वाली values लिख लीख ली, तो यह minus 4X और minus 2Y, ठीक है इसके बाद constant number रह गया, 4 और 1, तो इसको जबाद के तो यहाँ पर आपके पास रह गया 5, तो सब्सक्राइब आगे चलते हैं अब हम मालूम करेंगे इस साइड का तो इसको बोलते हैं भी ओ साइड का डिस्टस मालूम करेंगे तो इसको मालूम ही कर रहे हैं चले जी तो सबसे पहले पॉइंट होता है हम हम aqqg तो कंसिम्टर कर लेते हैं और अब किया करना है दिस्टन करते हैं जारा देखें कि क्या होगा एक्सितू की वैल्यू कंसिम्टर कास एक्स है मैनस एक्सी वािए पास आपके पास y है, minus y1, y1 की value का है आपके पास 2 है, तो इसका whole square, देखेंगे, जिस simple आपने यहाँ पर value पूट करती है, अब क्या करेंगे दर आगे वो देखें, student a-b और a-b का whole square के formula से इस दोनों को हम यहाँ पर expand करेंगे, तो जब देखेंगे, इसको जब लेते हैं, क्या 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 करेंगे, सबसे पहले square की value लिख लेंगे, x square, y square, फिर बगार square value value लिख लेंगे, ठीके जिस student, इसके बाद जो constant number है, 25 और 4, यह plus करते हैं, कितना आगया, 29 आगया, तो यह आपने b-o side जो length मालूम करी, वो आ गई है, basically, यह equations बनती ही जारी है, इनका कोई solution नहीं हो रहा, तो लाद आप इनको equations का नाम दे रहे हैं, इनको आप solve करके ही, इनसे आप क्या मालूम करेंगे, x और y की value मालूम करेंगे, x और y की value ही आपके center होगा, ठीक है जी student, तो अभी तक आपने क्या किया, इस 3 और 2 की निकाली, अब तीसरी के मालूम करते हैं, अलाद आप यहाँ पर heading डालेंगे, भही आप क्या मालूम करने जा रहे हैं, तो c, c, c यहाँ पर 2 center है, c, c यहाँ पर 3, 4, ठीक है, और o क्या दिया वाँ है, आपके पास x और y, ठीक है, जी student, जो आपने खुद consider क्या है, करेंगे और दूसरे पॉंट को एक्स टू वाई टू कंसीडर करेंगे ठीक है इस्टुडेंट फिर क्या होगा देखें अब आपको पता है यहां पर डिसनल फार्मुला यूज करें ठीक है जी डिसनल फार्मुला क्या बंदेगा यहां पर मेरे बच्छो इसकोई एकसि स्कॉइल माइनस एकसमन का हो एकसो प्लस वाई टू माइनस हौएँortic याप कर लेता हूं अब यहां पर यहां पर क्या होगा iPhone X2 की value क्या है आपके पास X2 की value है X-X1, X1 की value क्या है आपके पास 3, simple, square, plus Y2 की value क्या है, यहाँ पर आपके पास Y है, minus Y1, ठीक है जी, Y1 की value क्या है आपके पास 4, तो आपने वो 4 लिख जा और उसके पर whole square लगा दिया, अब क्या करेंगे, ज़रा देखिए, student, is equal to, यहाँ प B का square करेंगे, तो 9 हो जाएगा, ठीक है, student, first होगी, अब second को expand करते हैं, तो B का X का square, यानि कि इसका square करें, तो A का square किया, तो Y हाँ पर Y है, Y का square, minus 2AB, तो 8Y बन जाएगा, और इसके बाद जो B का square करना है, तो B यहाँ पर 4 है, तो 4 का square किया, तो यहाँ आपके पास 16 बन और section कितना हो गया, sum कर दिया, तो यह 25 हो गया, तो यह क्या गया, CO आपके पास आ गई, तो यह आपने इसको क्या कह दिया, equation C, अभी तक का बेचा, आपने क्या काम किया, तीन distance मालूम करें हैं, यानि यह distance formula लगाते विए, तीन equations मालूम करनी है, अभी तक, अब इसके आग इनके तो distance वो क्या है, सारे equal है, क्यों, क्योंकि यह circle के है, यह basically radius represent कर रही है, तो यह radius same होते है circle के, तो लादा आप यहाँ पे लिखेंगे, as we now that, हम जानते है, क्या जानते है, क्या जानते है, क्या जानते है, क्या बाई, OA क्या होता है, basically, OA is equal to BO, ठीक है, जी is equal to CO, यानि क जो तीन साइट की तो distance मालू करें, यह एक दूसरे के equal है, यह वाली बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है जी student, तो अब इससे क्या करेंगे, अब जानते हैं, अब आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर equate कर लें इस साइट को, तो जानते हैं, यहाँ पर हम क्या करेंगे, OA equation A and B, क्यों, OA equation A है, और BO है वो आपके पास equation B है, तो यहाँ से हम value put करेंगे, यहाँ पर, ठीक है, तो आपको पता है, उनके जो साइट साइट है, वो same है, तो चैनले जी value put करते हैं, तो जो है, वो किसके बराबर है, यह लिखी वी, तो आप लिख देंगे, यहाँ आपर, X square plus Y square minus 4X minus 2Y plus 5, ठीक है, इस इकल टू B O, तो B O क्या है, B O आपके पास equation 2 से value आईगे, तो यहाँ किसके बराबर है, X square plus Y square minus 10X minus 4Y plus 29, ठीक है इस student, अब आपके क्या करेंगे, जरा वो देखें, तो आपको पता है, इस equation को हम आप solve करेंगे, तो solve करने के अंदर यहाँ पर क करने के लिए क्या करेंगे, squaring on both sides, ठीक है जिस student, both sides squaring करेंगे, तो आपको पता है, square side पे भी किया, और square its side पे भी कर रहा, तो square से square root cancel हो जाएंगे, तो यहाँ पर आपके पास क्या बचा है, X square plus Y square minus 4X minus 2Y plus 5 is equal to X square plus Y square minus 10X minus 4Y plus 29, ठीक है जिस student, simple, अब आप दरा देखें, अब आपके पास value बच रही है, अब आप क्या करेंगे, इस student, वो जारा देखें, अब आप equation को मेंगे, जो पूरी है, उसको सारी चीदे, तो देखेंगे, यहाँ पर 10X है, तो यहाँ पर आपके पास 6X बच जाएगा, इसके बाद आपके चलते है, minus 2Y है, इस side पर यह है, minus का, plus 4Y हो जाएगा, तो 4 में से 2 चले जाएगा, तो यहाँ पर आपके पास 2Y बच जाएगा, फिर आपके चलते है, 29 plus का, is Is Equal To Caer, कि क्या होजएगा, minus का होजएगा, ठीक है जी स्टुटन, तो Is Equal To Caer, कि minus का होजएगा, तो minus और plus 5 करेंगे, तो यह पर आपके पास आजएगा, 24, ठीक है, लेकिन MINUS का 24 Is Equal To, ठीक है जी स्टुटन, तो यह देखेगा, simple आपके पास आपके पास आगई एक equation, तो यहां पर 3X, 2 जब मैं इसे डिवाइट करूँगा, तो यहां पर सिंपल Y बज़एगा, और 2 जब मैं इसे डिवाइट करूँगा, तो यहां पर आजएगा 12 is equal to 0, तो 0 से डिवाइट किया तो मेरे पास 0 ही आजएगा, अब यह जो equation बनी है, इसको मैं कहें दूँगा equation number 1 तो यहां से आजएगी, फिर इनकों solve करेंगे, तो आपके पास X और Y की value आपके सामने होगी, अगर आपने इस question को समय लिया, तो आगे कि जो दो questions है, वो भी important है, वो भी आप खुद कर सकते हैं, क्योंकि इस concept के ओपर वो base कर रहे होती है, तो चलेंगे अब आगे करते हैं अब क्या करेंगे 4, अब ले लें आप दूसरी साइट, यानि कि सबसे पहले O, A, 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 O और B, O लिया था, अब आप ले ले लें, तो 4, आप ले लें, B, O, is equal to C, O, ठीक है, इस student इन दो साइट को ले ले, तो दोसरा देखें, B, O की value क्या है, B, O की value जो है, B, O की value लेंगे आप इसको पूरा ऐसी का ऐसी लिखने, तो वो क्या है, आपके पास X square, plus Y square, minus 10, minus 4Y, plus 29, इसी कर्टू, CD की value कहां से, एक equation C से आएगी, तो वो क्या लिखी हुए आपके पास, whole square root, X square, plus Y square, minus 6X, minus 8Y, plus 26, sorry 25, टिक है जी बेटा, simple, तो आप आप इसको squaring करें, यानि कि इसको simplify करें, तो इसको simplify करने से पहले, squaring on both side करूंगा, क्योंकि, Subaru का जब जब सक ignorance, कर रहें किodaया, स्कूरुआ इसको मैं, क्या नहीं कर सकाँगा, मज़ी simplify नहीं करूंगा, तो squaring on both side, आपने यहां पर लिख दिया, तो जब squaring on both side, आप लोगो ने की, यहां पर, स्कूर से square root, can फिर फाइब आप बता है यहां पर यहीं प्लस और यह एक दूसर को कैंसल आउट कर रहा है यहां पर आपके पास क्या बचल गया माइनस टैन एक्स-4y अब सब्सक्राइब करते हैं अगर यह माइनस का ही साट पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर प्लस का 2 गया अब यहां पर यहां प्लस-4y बच जाएगा अब यह प्लस का 29 है उदर जाके माइनस का 29 हो जागा तो प्लस 25 माइनस 29 तो यहां पर आपके पास माइनस 4 बच जाएगा इस इकल टू जीरो तो यहां पर आप चीज नोट करेंगे वो क्या करेंगे अगर आप इस equation को 2 से क्या करते हैं तो टू डिवाईट करते हैं ठीक है टू डिवाईट हो इक्वेशन को डिवाईट कर देंगे क्यों अच्छा इसको तो यहां पे य बच जाएगा और जब मैं 4 से टिवाइड करूँ तो यहां पर मिरे पास 1 बच जाएगा और इजी करूँ जब 4 से टिवाइड करूँ तो 0 से जो चीडिवाइड करो वही आ जाती है तो लहागा आपकी जो एक्वेशन आई आप इन दोरों को के देंगे equation 2 کہہ دیں گے अब student देखेंगे यह दो equations है यही दो आपकी main equation है अब आप क्या करेंगे इन दो equations को simplify करेंगे और इन दो equations से x और y की value मालूम करेंगे और आपको पता है आपको क्या मालूम करना था center मालूम करना था center को आप किस से represent कर रहे है x और y से तो जब आप X और Y की वेल्ओ मालूम करेंगे तो इसको कॉसेसको अपर यह ती, इसको सबसे पहले हम यह लगा देते हैं, सही तरीके से लगा लगा winter अब इसको फक्राइब करते हैं, तो जब आपके पास यहापे आपके पास कौन सीखीशन है? आपके पस फ्री इकस equation यह है दिखेंगे इसको मैं यहाँ पर लिख भी देता हूं equation 1 है और दूसी equation के लिखाली है x minus y minus 1 is equal to 0 तो यह आपके पास equation 2 है अब इन दो equation जो आपने मालूम की है condition को use करते हुए अभी जासे x और y की value मालूम करनी है तो बिटा अब अपना common sense use करेंगे तो दिखेंगे अगर मैं equation 1 और equation 2 को add कर दूँ ठीक है तो यह प्लस का और यह minus का cancel out हो जेगा तो जो इनको फिर add करूँगा तो यहाँ पर simple जो नई चीज़ बनीग उसके अंदर x x रह जाएगा now we add equation 1 and 2 ठीक है equation 1 and 2 को add करते है तो 3x plus y minus 10 is equal to 0 फिर x minus y minus 1 is equal to 0 इनको क्या करना है add करना है तो जारा देखें क्या हुआ 3 और 4 कितने हो गए 3 और 1 कितना हो गया 4x हो गया अब यह plus y यह minus y ठीक है जी student अब minus my अब इसके बाद यह तो खत्म हो गया अब यहाँ पर क्या रहेगा है minus minus plus तो यह minus 13 आ जाएगा is equal to 0 है अब यहाँ से आप x value मानूब कर सकते हैं बिल्कुल कर सकने है कैसे यह minus का is equal to set पर जाके plus का हो जाएगा और यहाँ से 4 multiply हो जाके divide हो जाएगा तो यहाँ पर simple आपके पास क्या रहे जाएगा एक्स रहे जाएगा अब आप क्या करेंगे put x in equation आप one में पूट करने two में पूट करने जो आपका दिल करें जिसमें दिल करता है आप करने मैं कहता हूं equation two के अंदर पूट कर जाएगा अगर यहाँ पर करता हूं तो यहां पर करता हूं put x in equation two equation two में put करों ताके मैं easily निकाल सकूँ तो x की value क्या है यहाँ पर equation one क्या है x लिखा हुए तो एकसी जागा मैं डाल दिए 13 upon 4 ठीक है जी student फिर क्या है minus y minus one is equal to zero जो equation दिए ऐसी रही simple x value डाली है तो अब देखिए यहां से आपको y की value मालूम करनी है तो 13 upon 4 minus 1 is equal to y हो जागा यह minus का is equal to go set पे जाके plus का हो गया ठीक है student अब आप यहां पर क्या करेंगे student आपको पता है जो paper में आपके पास होता है time income तो आप इसका LCM लें या अगर आपके LCM लेना कमजोर है या कोई कच्छा पका है तो उसके लिए आप क्या करेंगे पूरी value calculator में डालेंगे ठीक है student पूरी value को आपने calculator में डाले और उसका answer लिया तो क्या है 9 upon 2 यानिके इसका LCM लिया तो आपके पास आगर 9 upon 2 तो उन बच्चों के लिए 9 upon 4 आ रहे है मेरे शेट पड़स की वरे से गलती हो गई तो यह जो आपने y की value मालूम करी वो क्या करी बेटा 9 upon 4 आगे जब आपने LCM लिया तो आपको क्या मालूम करना था required आपक आपको सेंटर मालूम करना था ठीक है जी स्टुडेंट तो आपको सेंटर को और से प्रिजेंट कर रहे थे वह क्या था एक्स और वाई से आपने लिखा था एना सुडेंट तो आपने X और Y की value मालूम की है 13 upon 4 और Y की value क्या मालूम की है 9 upon 4 तो this is your answer यह होग एक बात खाता अब तक तो होगस आपको यहां पर क्या मालूम करना था सइंटर मालूम करना था ठीक है जी स्टुडट्ट अब के अलावा एक ओर चीज भी तो है सट्र के लावा एक ओर चीज़ में आपको बतातु हूं यहां पर आप क्या करेंगे अब भी तक हम लोगे ने सेंटर मालू कर लिया वो कहा है थरी निम्पर फॉर और नाइन अपॉन फोर फोर अब जी तो आप जर्ड़ा देखिए क्या करना था स्ट्रेंट आपको सेंटर और रेडियस मालू करना है तो करते हैं यहां पर देखार हूं हम में बहुत बार यूज़ कर लिया है तो आप जब देखिए नेकि पूरी value 13 upon 4 लिखाभा है ठीक है उसके बाद क्या लिखाए minus 2 लिखा गए ठीक है बेटा और इसके उपर क्या लिखावा है तो मैं इसके उपर हो प्लस करेंगे आगे क्या लिकावा है और इसका ब्रैकेट क्या है पूरी वैली जो ती डिस्टा फर्मली की जो लग रही थी यहां से लेकर यहां तक इसको मैं लिखा इसको इक्वल किया तो यहां पर आपके पास ए ओ आया वो क्या आया फाइफ अंडरू टू अपॉन फो यूनेट क्योंकि यह यूनेट एक बिसकाली लेंट है कि सब्सक्राइब की यहां से लेकर एक जो किसके बराबर है रेडियस के बराबर तो आपके रेडियस दो निकल कि आया था यहां पर को प्लीट होता है जो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है और आपके पास्पेपर में भी आया हूँ है अमीद है कोशन हो गया तो क्लिए कोई भी कन्फीजन हो तो आपके मर्स के अंदर पूछ सकते हैं अल्लाः आफिछ